Assalamu alaikum, this is Miss Komal here from Little Master Model School. In the previous lecture we have completed exercise 5.2. Now moving towards the exercise 5.3. Question number one है हमारे पास change the following into common fractions. हमारे पास डेसिमल वैल्यूज़ दी हुई हैं, हमें उन्हें कॉमन Fractions में कन्वर्ट करना है, यानी जो पॉइंट है उसे ख़त्म करना है। पॉइंट को ख़त्म करने का तरीका ये होता है कि जहाँ पे भी आपके सवाल में पॉइंट है आप उसके नीचे अपॉन डालकर उस वैल्यू के नीचे वन डालेंगे और उसके बाद जितनी भी वैल्यूज़ पॉइंट के बाद सवाल में हैं उतने ज़ीरो वहाँ नीचे उस वन के साथ लिख देंगे। जैसे इस सवाल में फिफ्टीन पॉइंट थ्री था, पॉइंट के नीचे हमने एग्जैक्ट नीचे वन डाला और पॉइंट के बाद कितने डिजिट थे, एक, तो हमने एक ज़ीरो लगा दिया। ये फ्रैक्शन हो गई one fifty three upon ten. अब उसने बोला है कॉमन फ्रैक्शन, कॉमन में मिक्स्ड भी आती है, प्रॉपर भी आती है, इम्प्रॉपर भी। इम्प्रॉपर है, इसे हम मिक्स्ड में कन्वर्ट कर देंगे। वन फिफ्टी थ्री अंदर रखा, टेन बाहर, टेन वन ज़ा टेन, फाइव कैरी बचा, फाइव रिमाइंडर बचा, फिर थ्री इधर, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी। Then हमारे पास फिफ्टी थ्री में से फिफ्टी माइनस किए, रिमाइंडर बचा थ्री। तो ये मिक्स फ्रैक्शन किस तरीके से लिख दिया, fifteen whole three upon ten. सबसे पहले लिखते हैं क्वोशंट, then लिखते हैं रिमाइंडर और फिर उसके बाद लिखते हैं डिवाइज़र। हमने लिख दिया fifteen whole three upon ten. Next हमारे पास फ्रैक्शन है point three seven six. Point के नीचे एग्जैक्ट वन लगाया और उसके बाद कितनी वैल्यूज़ हैं हमारे पास, कितने डिजिट हैं, वन टू थ्री, तो तीन ज़ीरो लगा दिए। यहाँ से ये पॉइंट ख़त्म हो गया, वैल्यू हो गई three seventy six upon ten thousand, only thousand. Two five ज़ा टेन और दो ज़ीरो, फिर टू वन ज़ा टू, वन इधर कैरी किया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, दोबारा वन इधर कैरी किया, टू एट ज़ा सिक्सटीन। हमारे पास यहाँ आ गई one eighty eight upon five hundred. Then इसे दोबारा टू के टेबल से डिवाइड करेंगे, टू टू ज़ा फोर, वन इधर कैरी किया, ये हो गया टेन, टू फाइव ज़ा टेन और ज़ीरो का ज़ीरो। यहाँ हो गया टू नाइन ज़ा एटीन और टू फोर ज़ा एट। यहाँ आ गया ninety four upon two fifty. अब दोबारा ये टू के टेबल से कट होगा, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, वन इधर कैरी किया, टू फाइव ज़ा टेन, ऊपर टू फोर ज़ा एट, वन इधर कैरी किया, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। आंसर आ गया हमारे पास forty seven upon one twenty five. अब ये जो है हमारे पास प्रॉपर फ्रैक्शन है, ये फर्दर डिवाइड भी नहीं हो सकती, ना ही एक टेबल से कट हो सकती है, इसीलिए ये आंसर है। अब इस पार्ट के जितने भी रिमेनिंग क्वेश्चन है वो आप बुक के page number ninety three exercise five point three के क्वेश्चन नंबर वन से करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास change the following into decimal fractions. हमारे पास Fractions दी हुई हैं और उन्हें हमें किस में कन्वर्ट करना है, डेसिमल Fractions में। तो हम इन Fractions को डिवाइड कर देंगे और डेसिमल में आंसर ले आएंगे। जैसे हमारे पास वन अपॉन टू ऊपर वाली वैल्यू अंदर रखी और नीचे वाली बाहर। ये वन था, टू के टेबल में वन नहीं आता तो हमने ज़ीरो लगा के पॉइंट लगाया, पॉइंट लगाने से एक ज़ीरो ले लिया, टू फाइव ज़ा टेन। हमारे पास इसका आंसर आ गया ज़ीरो पॉइंट फाइव, ये आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है seven whole two upon five. Mix fraction है, इसे पहले हम इम्प्रॉपर में लेके जाएंगे। फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और टू कितना हो गया, थर्टी फाइव और two thirty seven upon five. Five बाहर रखा, थर्टी सेवन अंदर, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, टू रिमाइंडर बचा। फिर उसके बाद पॉइंट लगाया, पॉइंट लगाने से ज़ीरो ले लिया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ये पूरा कट हो गया, आंसर आया सेवन पॉइंट फोर। ये जो फ्रैक्शन थी कन्वर्ट हो गई डेसिमल में। इस पार्ट के भी जितने भी रिमेनिंग क्वेश्चन है बुक के पेज नंबर नाइन्टी थ्री से question number two exercise five point three खुद सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास round off the following to two places after decimal. यहाँ पर हमारे पास कुछ वैल्यूज़ दी गई हैं जिनमें डेसिमल के बाद कुछ नंबर्स हैं, हमें उनको सिर्फ दो प्लेसेस तक लेके जाना है। यानी अगर कोई डेसिमल के बाद दो, दो से ज़्यादा नंबर्स हैं तो उसे हमें एज़ पर रूल ख़त्म करके सिर्फ टू प्लेसेस तक लेके आना है। रूल क्या होता है कि अगर जो चीज़ आपने राउंड ऑफ करनी है वो फाइव से बड़ी है तो आप पिछले नंबर में क्या कर देंगे, वन ऐड कर देंगे। अगर वो फाइव से छोटी है वो वैल्यू जो आपने राउंड ऑफ करनी है तो वो नंबर सेम रहेगा, और अगर वो फाइव भी है तब भी वो नंबर सेम रहेगा। जैसे हमने three point seven eight nine, तीन डिजिट है, हमें नाइन को राउंड ऑफ करना है, नाइन फाइव से बड़ा है तो पिछले नंबर में क्या हो जाएगा, वन ऐड। तो ये जो एट था इसमें वन ऐड हुआ तो ये हो गया नाइन, और ये पिछला नाइन राउंड ऑफ हो गया तो हमारे पास आंसर आया three point seven nine. Next है seven eighty point nine nine nine. हमें सिर्फ लास्ट वाले नाइन को राउंड ऑफ करना है। लास्ट वाला जो नंबर है वो फाइव से बड़ा है इसलिए उस पिछली वैल्यू में वन ऐड होगा। जब हमने पिछली वैल्यू में वन ऐड किया तो यहाँ वन ऐड करने पे नाइन और वन कितने हो गए, टेन। फिर वन कैरी, नाइन और वन हो गए टेन, फिर वन कैरी, तो ये ज़ीरो में वन जब ऐड हुआ तो ये हो गया सेवन एटी। ये पॉइंट है, पॉइंट के बाद अगर जितने भी ज़ीरो हों वो कट हो जाते हैं, इसीलिए आंसर हमारे पास आया सेवन एटी वन। हमने सिर्फ इसको राउंड ऑफ करना था, वो ऑटोमेटिकली पॉइंट के बाद ज़ीरो आ गया तो हमें हमने वो भी कट कर दिया। आप वो ज़ीरो लिखें या ना लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब इस पार्ट के जितने भी रिमेनिंग क्वेश्चन हैं वो भी बुक के page number ninety three question number three exercise five point three से खुद सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास मल्टीप्लाई। डेसिमल्स में मल्टीप्लाई किस तरीके से करते हैं कि आपको ये रूल याद रखना है कि आप पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखेंगे, बेशक वो वैल्यू उस पर पूरी आ रही है या नहीं, आपने हमेशा पॉइंट के नीचे ही पॉइंट मेंशन करना है। जैसे आपके पास पहली वैल्यू थी fifteen point three six one और सेकंड थी वन पॉइंट टू।
आपने पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखा, पॉइंट के इस तरफ वाली वैल्यू इधर लिख दी और इस तरफ वाली इधर। अब ये दो स्पेसेस जो थी वो खाली बच गई थी, तो जो जगह खाली बच जाएगी पॉइंट के नीचे पॉइंट मेंशन करने की वजह से वहाँ पे आप क्या प्लेस कर देंगे, ज़ीरो। अब उसके बाद ये पूरी प्रॉपर वैल्यूज़ हो गई। अब आप इसे मल्टीप्लाई करें, ज़ीरो को सबसे मल्टीप्लाई किया, हमारे पास आंसर आया ज़ीरो वन ज़ ज़ीरो, ज़ीरो सिक्स ज़ीरो, ज़ीरो three ज़ ज़ीरो, ज़ीरो फाइव ज़ ज़ीरो, ज़ीरो वन ज़ ज़ीरो। नेक्स्ट हमने एक क्रॉस लगाकर दूसरी वैल्यू ली, वो भी ज़ीरो है, तो ज़ीरो वन ज़ ज़ीरो, ज़ीरो सिक्स ज़ ज़ीरो, ज़ीरो थ्री ज़ ज़ीरो, ज़ीरो फाइव ज़ ज़ीरो, ज़ीरो वन ज़ ज़ीरो। अब उसके बाद दो क्रॉस लगकर टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू वन ज़ टू, टू सिक्स ज़ ट्वेल्व, वन इधर कैरी, टू थ्री ज़ सिक्स और वन सेवन, टू फाइव ज़ टेन, ज़ीरो यहाँ वन कैरी, टू वन ज़ टू और वन थ्री। अब तीन क्रॉस लगेंगे, अब फिर वन से मल्टीप्लाई, वन वन ज़ा वन, वन सिक्स ज़ा सिक्स, वन थ्री ज़ा थ्री, वन फाइव ज़ा फाइव एंड then one one ज़ा वन। सारे मल्टीप्लाई हो गए। अब उसके बाद हम इन्हें ऐड करेंगे। यहाँ पे आया सिर्फ ज़ीरो, यहाँ पर भी ज़ीरो, यहाँ पर टू, टू और वन थ्री, सेवन और सिक्स हमारे पास होता है थर्टीन, थ्री यहाँ वन कैरी चला गया, वन और थ्री कितना हो गया फोर, थ्री और फाइव एट और वन का वन। अब पॉइंट आपने काउंट करना है, आपके पास सवाल में दो पॉइंट हैं, इन दो पॉइंट के अंदर जितनी भी वैल्यूज़ होंगी आप उन्हें काउंट करें और जवाब में उतने नंबर्स के बाद पॉइंट लगाएंगे। जैसे पहला पॉइंट ये है तो इसके बाद वैल्यू है एक दो तीन, और दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए एक दो तीन, तीन और तीन हो गई छः। तो आंसर में छः नंबर्स के बाद आप क्या लगा देंगे, पॉइंट। काउंट करना शुरू करें, ज़ीरो एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर हो गए। तो आपने फोर के पहले क्या लगा दिया, पॉइंट, यानी पॉइंट के बाद छः नंबर्स होने चाहिए। हमें पता है जब पॉइंट के बिल्कुल एंड में अगर ज़ीरो आते हैं तो उनकी कोई वैल्यू नहीं होती, वो कट हो जाते हैं। यहाँ लास्ट के दो ज़ीरो कट हो गए तो हमारा आंसर आया eighteen point four three three two. Question है sixty one point zero eight by point zero zero nine. Point के नीचे पॉइंट मेंशन किया, पॉइंट से इस तरफ वाली वैल्यू सिक्सटी वन और इस तरफ ज़ीरो एट। Then नीचे देखें पॉइंट के बाद ज़ीरो ज़ीरो नाइन। अब ये जो स्पेस थी वो खाली बच गई थी तो वहाँ क्या पुट कर दिया, ज़ीरो। अब मल्टीप्लाई करते हैं, नाइन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, टू यहाँ सेवन कैरी, नाइन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो में सेवन ऐड किए हो गए सेवन, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर। एक क्रॉस लगा, ज़ीरो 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 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ज़ीरो ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो एट ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो वन ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो सिक्स ज़ा ज़ीरो। Then उसके बाद फिर दो क्रॉस लगने के बाद ज़ीरो ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो एट ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो वन ज़ा ज़ीरो और ज़ीरो सिक्स ज़ा ज़ीरो। अब उसके बाद इन्हें ऐड करेंगे, यहाँ पर आ गया ज़ीरो, टू में ज़ीरो ऐड किया टू, सेवन में ज़ीरो ऐड किया सेवन, नाइन में ज़ीरो ऐड किया नाइन, फोर में ज़ीरो ऐड किया फोर ही रहा, फाइव में ज़ीरो ऐड किया फाइव और ज़ीरो का यहाँ पर ज़ीरो। अब इन पॉइंट्स को काउंट करें कि पहले पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक कितने डिजिट हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिजिट हैं तो यहाँ से काउंट करना शुरू करें, एक दो तीन चार पाँच छः, फाइव तक हो गए छः डिजिट, तो फाइव से पहले क्या लग जाएगा पॉइंट। अब चेक करेंगे अगर सवाल के बिल्कुल एंड में यानी आंसर के बिल्कुल एंड में अगर कोई ज़ीरो है तो वो पॉइंट के बाद है, इसलिए वो ज़ीरो कट हो जाएगा। ये वाला ज़ीरो कट हो गया तो आंसर आया point five four nine seven two. इस पार्ट के जितने भी रिमेनिंग क्वेश्चन हैं वो बुक के page number ninety three exercise five point three question number four से खुद सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट पार्ट है divide up to three places after decimal, यानी आपने डिवाइड करना है कहाँ तक कि पॉइंट के बाद आप तीन डिजिट तक चले जाएं। आपने बाय ट्वेल्व ये भी लिखा हुआ है two four six point eight three one by twelve, twelve बाहर रखा, बाय के बाद वाली वाली बाहर और बाय से पहले वाली अंदर, two four six point eight three one अंदर रख दिया। अब उसके बाद टू ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, कुछ भी नहीं बचा, अगला नंबर उतारा सिक्स, ट्वेल्व के टेबल में सिक्स नहीं आता। अब हमने दूसरा दो एक्स्ट्रा नंबर लिखना है तो पहले यहाँ पर लगा दिया हमने ज़ीरो, क्या क्योंकि हम सेकंड डिजिट लेने लगे। अब देखा हमने कि उसके बाद तो पॉइंट लगा हुआ है, तो ऊपर जवाब में भी आपने ज़ीरो के बाद क्या लगा दिया पॉइंट। अब उसके बाद आप नंबर ले सकते हैं, आपने ले लिया नंबर एट, सिक्सटी एट आता नहीं है ट्वेल्व के टेबल में, सिक्सटी एट से छोटा आता है सिक्सटी, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, एट कैरी बचा, रिमाइंडर बचा, उसके बाद थ्री उतार लिया एटी थ्री, एटी थ्री आता नहीं है ट्वेल्व के टेबल में, एटी थ्री से छोटा होता है सेवेंटी टू, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, एटी थ्री में से थ्री में से टू गए वन और एट में से सेवन गए वन, इलेवन बचा, अगला नंबर उतार लिया eleven, one hundred and eleven twelve के टेबल में आता नहीं है, उससे छोटा आता है one hundred and eight, twelve nine ज़ा one hundred and eight, one hundred eleven में से जब वन हंड्रेड एट निकाला थ्री रिमाइंडर, हमारे पास जवाब में पॉइंट के बाद तीन प्लेसेस फिल हो गई, तो इसे हम फर्दर आगे डिवाइड नहीं करेंगे। ये हमारा answer twenty point five six nine. अगला सवाल है three point five five by one point two four. जो पिछला सवाल था हमारे पास उसका डिवाइज़र पॉइंट में नहीं था। ध्यान रखना है कि जब भी डिवाइज़र पॉइंट में आए तो आप उस डिवाइज़र को पहले क्या करेंगे, सिंपल नंबर में कन्वर्ट करेंगे। कन्वर्ट करने का तरीका ये होता है कि आपने देखना है कि जो डिवाइज़र है उसमें कितने नंबर्स के बाद पॉइंट लगा हुआ है, दो के बाद तो आप उसको उतने ही नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी वन के साथ उतने ही ज़ीरो लगाकर मल्टीप्लाई कर देंगे।
यानी दो डिजिट आगे तक आपने पॉइंट लेके जाना है तो आप इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? हंड्रेड से। लेकिन एज़ पर रूल मैथ में अगर एक चीज़ के साथ आप किसी चीज़ को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आपने दूसरी वैल्यू को भी सेम उसी नंबर से मल्टीप्लाई यानी वही ऑपरेशन उस वैल्यू पर भी अप्लाई करना है। तो हमने 1.24 को अगर 100 से मल्टीप्लाई कर दिया तो 3.55 को भी हम 100 से ही मल्टीप्लाई करेंगे। हम 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आंसर आ गया इसका? ये हो गया 355 और ये हो गया 124 अब हमारा जो डिवाइज़र, हमने सिर्फ क्या करना था, डिवाइज़र का पॉइंट ख़त्म करना था। डिविडेंड का ख़त्म हो रहा है तो ठीक है, नहीं होता तो भी कोई मसला नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भी हमने डिविडेंड को पॉइंट के साथ ही सॉल्व किया है। अब ये हमारे पास आ गया three fifty five upon one twenty four। अब इसे आगे हम डिवाइड कर लेंगे। वन ट्वेंटी फोर अंदर, थ्री फिफ्टी फाइव बाहर। वन ट्वेंटी फोर टू ज़ा हमारे पास आ गया two forty eight. Three five fifty five में से टू फोर्टी एट निकाले तो हमारे पास आंसर आया वन ज़ीरो सेवन। अब उसके बाद हमारे पास अगली कोई वैल्यू है नहीं और one zero seven one twenty four के टेबल में आता नहीं है तो पॉइंट लगा के हमने ज़ीरो लगाया, ये हो गया वन ज़ीरो सेवन ज़ीरो। अब वन ट्वेंटी फोर एट ज़ा हमारे पास आता है nine ninety two. One zero seven zero में से जब नाइन नाइन्टी टू माइनस किए तो हमारे पास रिमाइंडर बचा सेवेंटी एट। पॉइंट लगा हुआ है तो हमने ज़ीरो लगा दिया क्योंकि हमें डेसिमल के बाद तीन प्लेसेस तक जाना है। हम अब ये हो गया seven eighty. One twenty four six हमारे पास होता है सेवन फोर्टी फोर। सेवन एट्टी में से सेवन फोर्टी फोर निकाल दिए तो आंसर बचा हमारे पास थ्री थर्टी सिक्स। पॉइंट लगा हुआ है तो एक और ज़ीरो लगा दिया, हो गया three sixty. Three sixty one twenty four के टेबल में आता नहीं है। वन ट्वेंटी फोर टू ज़ा हमारे पास हो गया टू फोर्टी एट। थ्री सिक्सटी में से टू फोर्टी एट माइनस किए तो आंसर आया, रिमाइंडर बचा वन वन टू। लेकिन आंसर में हमारे पास डेसिमल के बाद तीन प्लेसेस फिल हो गई तो इसे हम फर्दर सॉल्व नहीं करेंगे और यही आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है point one two by two point seven three. इसमें भी हमारे पास जो डिवाइज़र है वो पॉइंट में है तो उसको कन्वर्ट करेंगे हम पहले सिंपल नंबर में। अब पॉइंट कितने नंबर्स के बाद है? दो, तो फिर वन के साथ कितने ज़ीरो लगेंगे? दो, ये हो जाएगा, यानी हंड्रेड से ये वाली वैल्यू भी मल्टीप्लाई होगी और ये वाली भी। हमने यहाँ से two two point seven three को भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और पॉइंट वन टू को भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया। आंसर आ गया twelve upon two seventy three. नीचे वाली वैल्यू बाहर रखी और ट्वेल्व अंदर। टू सेवेंटी थ्री के टेबल में ट्वेल्व आता नहीं है, वो ज़ीरो लगा के पॉइंट लगाया तो एक ज़ीरो ले लिया, लेकिन वन ट्वेंटी भी नहीं आता टू सेवेंटी थ्री के टेबल में, तो फिर अब सेकंड नंबर लेने के लिए क्या लगेगा? ज़ीरो। ज़ीरो लगने से सेकंड ज़ीरो भी ले लिया हमने तो ये हो गया twelve hundred. Twelve hundred two seventy three के टेबल में नहीं आता, टू सेवेंटी थ्री फोर ज़ा हमारे पास हो गया वन ज़ीरो नाइन टू। जब ट्वेल्व हंड्रेड में से one zero nine two minus किए तो हमारे पास आंसर आया वन ज़ीरो एट।
पॉइंट लगा हुआ है, इसलिए हमने एक और ज़ीरो ले ली क्योंकि one zero eight two seventy three के टेबल में नहीं आता। अब ये वैल्यू हो गई वन ज़ीरो एट ज़ीरो। अब टू सेवेंटी थ्री थ्री ज़ा हमारे पास आ गया eight one nine. Eight one nine हमने अब वन ज़ीरो एट ज़ीरो में से एट वन नाइन को माइनस किया तो हमारे पास रिमाइंडर बचा टू सिक्सटी वन, लेकिन ऊपर डेसिमल के बाद तीन प्लेसेस फिल हो गई तो ये सवाल फर्दर आगे हम सॉल्व नहीं करेंगे, बेशक इसका रिमाइंडर बच गया। अब इस पार्ट के जितने भी रिमेनिंग क्वेश्चन हैं वो बुक के page number ninety three question number five से खुद सॉल्व करेंगे आप। नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई किस रूल के मुताबिक करना है? डिमास रूल, यानी पहले division, multiplication, addition and then subtraction. अब यहाँ पर हमारे पास एक वैल्यू दी हुई है, एक क्वेश्चन दिया हुआ है two point five plus zero point six eight divided by zero point two minus one point three. सबसे पहले डिवाइड सॉल्व करेंगे। ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट को जब डिवाइड किया पॉइंट टू से तो हमारे पास आंसर आया थ्री पॉइंट फोर। ये टू पॉइंट फाइव वैसे उतरा प्लस वैसे ही उतरा, ये दोनों सॉल्व होके आंसर आया थ्री पॉइंट फोर और माइनस वन पॉइंट थ्री वैसे ही। अब रूल के मुताबिक एडिशन पहले सॉल्व होगा, two point five plus three point four हमारे पास आंसर आ गया फाइव पॉइंट नाइन और minus one upon three one point three वैसे ही उतर गया। फाइव पॉइंट नाइन में से जब वन पॉइंट थ्री माइनस किया तो हमारे पास आंसर आया फोर पॉइंट सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास point two one point two multiply one point two multiply one point two plus point eight multiply point eight multiply point eight upon one point two multiply one point two minus one point two multiply point eight फिर plus point eight multiply point eight. सबसे पहले हम मल्टीप्लाई सॉल्व करेंगे क्योंकि अपॉन वाली वैल्यू में जब वन पॉइंट टू को मल्टीप्लाई किया वन पॉइंट टू तीन दफ़ा मल्टीप्लाई करने पे हमारे पास आंसर आया वन पॉइंट सेवन टू एट। उसके बाद हमारे पास point eight multiply point eight multiply point eight तीन दफ़ा पॉइंट एट को मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया point one five one two. Upon का अपॉन लगाया वन पॉइंट टू को वन पॉइंट टू से मल्टीप्लाई किया आंसर आया one point four four. Minus one point two को पॉइंट एट से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आया पॉइंट नाइन सिक्स और पॉइंट एट को पॉइंट एट से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आया पॉइंट सिक्स फोर। यानी अभी हमने सिर्फ मल्टीप्लिकेशन सॉल्व किया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, एडिशन। ऊपर की एडिशन सॉल्व की one point seven two eight में प्लस पॉइंट फाइव वन टू आया तो आंसर आ गया टू पॉइंट टू फोर। और यहाँ प्लस सॉल्व किया, यहाँ पर प्लस सॉल्व पहले करके पॉइंट सिक्स में पॉइंट नाइन सिक्स में पॉइंट सिक्स फोर ऐड करके फिर उसमें उसमें हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे वन पॉइंट फोर फोर को, तो आंसर आया वन पॉइंट टू टू यानी वन पॉइंट वन टू। नीचे वाली वैल्यू सॉल्व करके आंसर आ गया वन पॉइंट वन टू और ऊपर वाली वैल्यू सॉल्व करके आंसर आ गया टू पॉइंट टू फोर। अब इन अपॉन की वैल्यूज़ यानी ये डिवाइड हो जाएंगे। टू पॉइंट टू फोर को जब डिवाइड किया वन पॉइंट वन टू से आंसर आया, यहाँ पर आ गया टू। ये सिंप्लीफाई हो गया, यहाँ पर ये क्वेश्चन सॉल्व। इस पार्ट के रिमेनिंग क्वेश्चन आपने करने हैं बुक की Exc 5.3 के क्वेश्चन नंबर सिक्स से, लेकिन इस सिंप्लीफाई में सिर्फ क्वेश्चन नंबर वन से लेकर फाइव तक सॉल्व करने हैं। यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई और इसके साथ ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। इंशाल्लाह will be back with the next chapter. अल्लाह हाफिज़।